हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं Manual Transmission IMT और AMT के बारे में जानकारी लेंगे, ये क्या होता है। देखिए, हमारी कार अलग-अलग तरह के सिस्टम, ट्रांसमिशन सिस्टम आते हैं, तो वहां पे अलग-अलग क्या है ऐसा कि अलग-अलग नाम बोलते हैं, IMT, AMT, manual transmission. तो अगर आपको नॉलेज लेनी है तो जुड़े रहें मेरे साथ। तो इसमें हम सबसे पहले समझते हैं, तो हमारे पास आएगा Manual Transmission. तो Manual Transmission हम समझते हैं तो ये क्या होता है, ये होता है मेरे भाई सबसे सिंपल, सबसे सिंपल क्या, जो हम गियर बॉक्स यूज करते हैं। जब हम गियर बॉक्स यूज करते हैं तो ये वाला जिस तरह से आप देख रहे हैं, यहाँ पे नॉब होती है गियर डालने के लिए। हमारे पास वन टू थ्री आम जो गियर अभी अभी तक जो हम चला रहे थे कार, वो नॉर्मली हमारे पास पुराने टाइम में यही होता था कि वन टू थ्री गियर इस तरह से डालने हैं। तो इसको हम Manual Transmission बोल देते हैं। जिसके अंदर हम देखेंगे तो Manual Transmission में यहां पे अगर आप देखोगे तो क्लच मिलेगा आपको, यहां पे ब्रेक और यहां पे रेस होगी। तो क्लच आपका इसमें होगा ही होगा। क्लच जब आप प्रेस करोगे तो हमारी क्लच प्लेट ऑपरेट होगी, इंजन और व्हील्स दोनों अलग-अलग हो जाएंगे, तब हम गियर बॉक्स को यूज करते हैं। कभी देखो बाइक में भी देखते हो तो क्लच होता है, क्लच दबाते हो तभी गियर हम चेंज करते हैं, तो वो हमारे पास क्लच इसमें होता ही होता है। ये होता है Manual Transmission. ये नॉर्मल हम जहां भी कहीं देखेंगे तो हमें Manual Transmission मिलेगा। तो इसमें गियर बॉक्स इस तरह से यूज होता है। और अच्छा, गियर बॉक्स की अगर वर्किंग नहीं पता तो मैं एंड में आपको थंबनेल दूंगा, वहां पे आप क्लिक करके गियर बॉक्स की वर्किंग जरूर देख लेना किस तरह से होती है। ओके, तो ये मेरे पास देखिए गियर बॉक्स इस तरह से वर्किंग होती है इसकी। तो ये होती है Manual Transmission. यहां पे हम जो गियर चेंज करते हैं तो हम अपनी मर्जी से चेंज करते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव जितना गियर लगाना है, रिवर्स लगाना है, यहां से हम नॉब चेंज करेंगे और गियर्स हमारे चेंज होंगे। तो हम क्या कर रहे हैं, हम अपनी मर्जी से कर रहे हैं, हम अपनी मर्जी से कर रहे हैं, तो Manual Transmission हो रहा है। अब दूसरा आ जाता है हमारे पास यहाँ पे IMT। अब IMT की फुल फॉर्म देख लीजिए, इंटेलिजेंट Manual Transmission. मतलब ट्रांसमिशन आपने मैनुअली करना है लेकिन इंटेलिजेंट है। अब इसका क्या मतलब है, इंटेलिजेंट IMT का क्या मतलब है? तो इसमें अगर आप देखेंगे तो हमारे पास देखिए दो ही पेडल हैं, तो यहां पे क्लच गायब है, क्लच गायब है, यहां पे ब्रेक है और रेस है। मतलब क्या है, यहां पे आपको गियर तो खुद ही डालने पड़ेंगे, यहां पे गियर जो है आप डालने वाले हैं लेकिन क्लच नहीं है। अब क्लच वर्क कैसे करेगा, तो इसमें होते हैं भाई साहब सेंसर। तो जब भी आप गियर चेंज करेंगे तो वो क्लच एंगेज होगा, डिसएंगेज होगा, वो सेंसर की मदद से होने वाला है। तो आपको ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है भाई बार बार क्लच दबाना। ये वहां पे आ जाता है कि हमें भाई हैवी ट्रैफिक में, मुंबई है, दिल्ली है, तो वहां कितनी टेंशन है कि मतलब आपको बार बार क्लच दबाना, निकालना, कितना ज्यादा ये प्रॉब्लम आती है। तो वहां पे हमें क्लच की जरूरत नहीं है, ठीक है। आराम से बैठिए, आराम से सिर्फ रेस देंगे आप और आराम से चलती जाएगी गाड़ी। बात थोड़ी समझ आई।
क्लच गायब कर दिया तो ये IMT आएगा, इंटेलिजेंट Manual Transmission. तो Manual Transmission है लेकिन इंटेलिजेंसी के वे से, ठीक है, इस तरह से IMT होता है। ओके, तो यहाँ पे भी देख सकते हैं आप, तो इस व्यू में भी आपको दिखाया गया कि यहाँ पे क्लच गायब है और सिर्फ ब्रेक और रेस है। तो ये ब्रेक और रेस इस तरह से आप समझ सकते हैं इसमें। अब आता है AMT। AMT क्या है? Automatic manual transmission. अब ये है कि ऑटोमेटिकली होगा लेकिन ट्रांसमिशन मैनुअली होगा। मतलब क्या है इसका, इसका मतलब क्या है ये देखिए। तो इसमें अगर आप देखोगे तो उस तरह का गियर लीवर नहीं है, गियर लीवर नहीं है कि पहला गियर, दूसरा गियर, तीसरा गियर इस तरह से डालना, आपको नहीं कुछ करना, आपको नहीं करना, ये ऑटोमेटिक होने वाला है। आपके पास यहाँ पे अगर देखोगे तो यहाँ पे आपके पास यहाँ पे एक लीवर आएगा जहां पे आपको सिर्फ मूव का, मतलब अगर आपको आगे जाना है रिवर्स जाना है, बस इतना आपने न्यूट्रल का, पार्किंग का, यही आपके पास लीवर है। ये नहीं है कि पहला गियर, दूसरा गियर, तीसरा गियर, चौथा गियर, पांचवा गियर, रिवर्स अलग अलग, ऐसा कुछ नहीं है। और इसमें अगर आप देखोगे तो इसमें भी पैडल्स की बात कर रहे हैं, तो पैडल्स की बात करेंगे तो यहाँ पे आपके पास क्लच नहीं है, क्लच नहीं है, यहाँ पे ब्रेक और रेस है और कुछ नहीं है, ठीक है। ये कुछ इस तरह से है जैसे हमारी बाइक होती है ना, देखिए हमारे पास बाइक और हमारे पास एक्टिवा, इन दोनों में क्या डिफरेंस है? यही डिफरेंस है भाई साहब। यहाँ पे हमें जरूरत नहीं पड़ती गियर चेंज करने की, यहाँ पे हमें गियर चेंज करने की खुद जरूरत पड़ती है। आप ये देखेंगे एक्टिवा में तो सिर्फ रेस है, रेस के दम पे हम चल रहे हैं, ठीक है। लेकिन हमारे पास जो कार की आता है, कार के सिस्टम आता है, वहां पे हम रेस जरूर करेंगे, आप रेस दबाएंगे, लेकिन उसके गियर जो होंगे वो मैनुअली अंदर से चेंज होंगे। मतलब उसको चेंज करने के लिए लीवर लगा हुआ है जो एक्टिवेट होगा, जो एक्टिवेट होगा अकॉर्डिंग टू रेस। जैसे आप रेस दबातेंगे, एक्सेलरेटर दबाएंगे, उसके अकॉर्डिंग आपके जो गियर्स हैं वो चेंज होते हैं। पहला गियर, दूसरा गियर अपने आप कर रहे हैं, आपने नहीं कुछ करना। तो इसमें और ज्यादा सहूलियत होती है जिनको मुश्किल लगता है कि कब क्लच दबाना है, कब गियर डालना है, कौन सा गियर कब डालना है, वो उसमें कंफ्यूजन को दूर, बिल्कुल आराम से बैठिए, एक्टिवा की तरह आराम से चलाइए। सिर्फ आपको रेस और ब्रेक है आपके पास, रेस दीजिए, ब्रेक दीजिए, और कुछ आपने नहीं करना। बात थोड़ी समझ आई। ये होता है AMT। लेकिन इसको AMT क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये फुली ऑटोमेटिक नहीं है एक तरह से। इसमें भी आप देखोगे तो आपके पास गियर बॉक्स है, ठीक है, गियर बॉक्स है, गियर चेंज हो रहा है। जब आप चाहते हो कि फुली ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक का मतलब है आप में ये ट्रांसमिशन जो है आपके पास गियर बॉक्स है वो गायब हो जाएगा। उसमें हमारे पास जो होता है ऑटोमेटिक गियर बॉक्स आएगा, तो उसमें हमारे पास क्या आएगा कि इस तरह के गियर अलग-अलग तरह का होगा। देखो भाई सन एंड प्लैनेट गियर इसको हम कह देते हैं, ठीक है। तो हमारे पास इसके जो सिस्टम है, ये सिस्टम कुछ अलग ही है, मतलब आपको अलग से इसकी वीडियो मैं बना के दे दूंगा। तो इसके ऊपर क्योंकि ये फ्लूइड कपलिंग, और इसमें हमारे पास torque converter, sun and planet gears, इस तरह से आप यूज कर सकते हैं। ना कि मैं जो कन्वेंशनल चल रहा है ना गियर बॉक्स, पहला गियर दूसरा गियर, वैसा नहीं है, ये कुछ अलग है। तो उसमें हमारे पास जो हम बात करें AMT की, तो AMT में जब गियर चेंज हो रहे हैं वहां पे लीवर खींचने वाला, लीवर को एक्चुएट करने वाला, वो हमारे पास क्या होता है, ऑटोमेटिक होता है। तो I hope कि ये चीज आपको समझ आ गई होगी। और आप, आप कौन सी गाड़ी लेना प्रेफर करेंगे, मैनुअल, IMT या AMT, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और SSC JE की अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐप का लिंक दे रहा हूँ, ऐप जरूर डाउनलोड करें। Thank you so much, next video में फिर से मिलेंगे।